Hello viewers, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं एक ऐसी टॉपिक पे डिस्कस करने वाला हूं जो YouTube से लेकर Google searches में या फिर हम लोगों को भी मैसेजेस में, ईमेल्स में या Instagram में सबसे अधिक पूछे जाते हैं। इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा पेनिस इनलार्जमेंट टेक्निक्स के बारे में। वैसे इस टॉपिक पे YouTube पे ऑलरेडी काफी वीडियोस अवेलेबल है, लेकिन ज्यादातर वीडियोस में कोई साइंटिफिक एविडेंस नहीं होता है और कुछ डॉक्टर्स जो इस टॉपिक पे वीडियोस बनाते हैं वो भी उस लेवल को टच नहीं करते जो एक यंगस्टर को इन्फ्लुएंस कर सके, जिसको कि एक यंगस्टर फॉलो कर सके। लेकिन अपनी एक्सपेक्टेशन को फुलफिल करने के लिए वो कई सारे ऐसे टिप्स और ट्रिक्स अपनाते हैं जो उनको फायदा करने के बजाय नुकसान ही पहुंचाता है। इसीलिए आज की इस वीडियो में मैं पेनिस इनलार्जमेंट के लिए कुछ साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट के साथ कुछ ऐसे तरीके भी बताऊंगा और कुछ पेनिस इनलार्जमेंट इक्विपमेंट के बारे में भी डिस्कस करूंगा जिसको फॉलो करके आपको यकीनन फायदा जरूर मिलेगा। तो पूरी इंफॉर्मेशन पाने के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, आजकल इंटरनेट और सोशल साइट्स की वजह से पोर्नोग्राफी इतनी अधिक हो गई है कि एक यंगस्टर और मेल्स में अपने सेक्सुअल ऑर्गन्स को लेकर क्यूरियोसिटी और एंजाइटी होती है। और जब वो पोर्नोग्राफी में देखते हैं एक मेल एक्टर का पेनिस इतना लंबा है और जब वो अपने से कंपेयर करते हैं तो वो हीन भावना के शिकार हो जाते हैं। और इस पोर्नोग्राफी का रिजल्ट ये है कि कई बार एक मेल्स की उनकी फीमेल पार्टनर लंबे पेनिस की डिमांड्स करती है। तो अब सवाल उठता है कि साइंटिफिकली एक मेल की पेनिस साइज क्या होनी चाहिए जिससे कि वो अपने फीमेल पार्टनर को सेटिस्फाई कर सके। और अगर एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग किसी मेल की पेनिस साइज कम दिखती है तो क्या वो इसको कोई इक्विपमेंट से, एक्सरसाइजेस से बढ़ा सकते हैं कि नहीं। तो इक्विपमेंट्स के बारे में बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से आप अपने बॉडी पार्ट्स के अलग अलग ऑर्गन्स की एक्सरसाइजेस करते हैं, जैसे बाइसेप्स बढ़ाने के लिए आप डंबल्स का यूज करते हैं, कई सारे कर्ल्स लगाते हैं, जिस तरीके से अपने सिक्स पैक एब्स बनाने के लिए आप कर्ल्स लगाते हैं और कई सारे मार्केट में कर्ल्स इक्विपमेंट्स भी बिकते हैं, उसी तरीके से अपने पेनिस को कॉस्मेटिकली हैंडसम बनाने के लिए कुछ एक्सरसाइजेस करनी चाहिए। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि पेनिस की नॉर्मल साइज कितनी होनी चाहिए। तो अगर मैं फ्लैसिड स्टेट यानी कि नॉन इरेक्शन कंडीशन की बात करूं तो एक मेल की पेनिस अगर 1 इंच से लंबी है तो वो नॉर्मल कहलाता है। पेनिस की साइज एग्जामिन करने का सबसे अच्छा तरीका होता है इरेक्शन कंडीशन में उसे आप मेजर कर सकते हैं। तो मैं बता दूं कि एक नॉर्मल इंडियन मेल की इरेक्शन में penis size 4 to 6 inches होती है और यही साइज इंडिया में लगभग 90% मेल्स की होती है। और इंडिया में बस 7% लोग ऐसे होते हैं जिनका पेनिस साइज 6 इंचेस से बड़ा होता है और बस 3% लोग ऐसे होते हैं जिनका पेनिस साइज 4 इंचेस से कम होता है। और अब बात करें अगर फीमेल पार्टनर को सेटिस्फाई करने के लिए, तो ऐसे में मैं आपको बता दूं कि सिर्फ 1 इंच पेनिस ही फीमेल पार्टनर को सेक्सुअली सेटिस्फाई करने के लिए इनफ होता है, क्योंकि सेक्सुअल एक्टिविटीज के दौरान एक मेल पेनिस में जो सेंसेशन होती है वही फीमेल की क्लिटोरिस में सेंसेशन पैदा करती है। मींस एक फीमेल पार्टनर को सेटिस्फाई करने के लिए साइज से ज्यादा आपकी स्टेमिना मैटर करती है। हालांकि स्टेमिना के ऊपर मैं किसी और वीडियो में डिस्कस करूंगा, लेकिन अब सवाल आता है कि अगर आप फिर भी अपने पेनिस साइज में ग्रोथ चाहते हैं, उसको थिकर और फुलर बनाना चाहते हैं, तो इसके लिए जो एक टेक्निक बहुत ही प्रूवन और ऑथेंटिक है वो है पेनिस इनलार्जमेंट वैक्यूम पंप से अपनी पेनिस में एक्सरसाइज करना। और इसके लिए अगर आप अपनी पेनिस में किसी अच्छे मसाज ऑयल से सप्ताह में लगभग 2 से 3 दिन अच्छी तरीके से मसाज करने के बाद पेनिस वैक्यूम पंप से इनलार्जमेंट एक्सरसाइज और थेरेपी फॉलो करते हैं, तो यकीनन बहुत ही कम समय में आपको अपने पेनिस में फुलर और थिकर महसूस होगा। तो इसके लिए आपको मार्केट में कुछ इस तरह की पेनिस इनलार्जमेंट वैक्यूम पंप मिलती है। सबसे पहले अगर मैं इसको इंस्टॉल करने के तरीके की बात करूं तो इस पैकेट में आपको एक साथ अलग-अलग 3 रबर्स मिलती है जो आप अपनी पेनिस की थिकनेस के अकॉर्डिंग इसका यूज कर सकते हैं। आप अपनी पेनिस की थिकनेस के अकॉर्डिंग इन तीनों में से किसी भी एक रबर को अच्छी तरीके से इस वैक्यूम पंप के ऊपर प्लेस करें। इसके बाद आप इस वैक्यूम पंप में इस ट्रांसपेरेंट पाइप को फिक्स करें और इस पाइप की दूसरी छोर को आपको इस ब्लू कलर के पंप में फिक्स करनी है। और इस ब्लू कलर के पंप में आपको ये छोटी सी बटन टाइप नॉब मिलती है जिसको कि आप वैक्यूम थेरेपी करते वक्त एयर प्रेशर बनाने के बाद आप एयर प्रेशर को डाउन करने के लिए इसको लूज या पैक कर सकते हैं। और इस पंप की इस रबर की माउथ में अपनी पेनिस को इंसर्ट करने के बाद आप इस पंप से पंपिंग कर सकते हैं। और इस पंप से पंपिंग करने के बाद आपको अपनी पेनिस में तनाव महसूस होगा, क्योंकि वैक्यूम के सहारे ये पंप आपकी पेनिस को आगे की ओर स्ट्रेच करती है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि स्टार्टिंग स्टेज में आप अपनी पेनिस में ज्यादा जर्क यानी कि ज्यादा स्ट्रेच करने की कोशिश ना करें। आप बस हल्की पंपिंग 2 से 3 मिनट के लिए कर सकते हैं, क्योंकि शुरुआती में ही अगर पेनिस को ज्यादा लंबा बनाने के ख्वाहिश से अगर आप ज्यादा स्ट्रेच करते हैं तो इससे आपकी पेनिस की नसों में इंजरी भी आ सकती है। लेकिन हम लोग सजेस्ट करते हैं कि कभी भी आप अपनी पेनिस की ड्राई स्किन में ये पंप इंसर्ट ना करें। इसके लिए आप कोई अच्छे मसाज ऑयल से पेनिस को अच्छी तरीके से मसाज करने के बाद आप ये थेरेपी करें तो ज्यादा बेहतर रिजल्ट मिलता है।
और इसके लिए मैं जो मसाज ऑयल अपने पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब करता हूं वो है ये हॉट शॉट मसाज ऑयल, क्योंकि इस हॉट शॉट मसाज ऑयल में काफी सारे ऐसे इंग्रेडिएंट्स मिलाए गए हैं जो दूसरे पेनिस मसाज ऑयल में नहीं होते हैं। जैसे अगर मैं इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करूं तो इसमें अकरकरा, ज्योतिष्मती, दालचीनी, कौच के बीज, जायफल, कुचला नॉक्स वोमिका, कपूर, ऑलिव ऑयल और लौंग के तेल का इस्तेमाल किया गया है, जो पेनिस की नसों में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ाने, नसों में किसी प्रकार की दर्द और सूजन को दूर करने के साथ उसमें मजबूती प्रदान करने का काम करती है। इसके अलावा ये हॉट शॉट ऑयल आपकी पेनिस की मांसपेशियों में भी तनाव पैदा करती है, जिससे ये हॉट शॉट ऑयल आपकी पेनिस में फुलर इरेक्शन और उसमें ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ाकर स्टेमिना प्रदान करने का काम करती है। तो इस हॉट शॉट ऑयल और पेनिस वैक्यूम पंप की एक ही साथ पूरी किट आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। इसके लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से या फिर वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में पिन किए हुए परचेज लिंक पे विजिट करके आप इसे चेक कर सकते हैं और ऑनलाइन परचेज करके मंगवा सकते हैं। रेगुलर इस पेनिस मसाज ऑयल से मसाज करने के बाद अगर आप इस पेनिस वैक्यूम पंप से थेरेपी और एक्सरसाइज करते हैं तो आप महज 25 से 30 दिनों में अपनी पेनिस की साइज में फुलर और थिकनेस पाएंगे। इसके अलावा आपकी पेनिस और ज्यादा सुंदर दिखे तो इसके लिए आप अपने हेल्थ का केयर भी कर सकते हैं। इसके लिए अगर आपका पेट ज्यादा निकला हुआ है या फिर थाइज पे ज्यादा फैट जमा है तो उसको भी आप एक्सरसाइजेज के माध्यम से बर्न करें तो आपकी पेनिस और अधिक लंबी दिखाई पड़ेगी। तो उम्मीद करता हूं कि आज की हमारी ये वीडियो आपको अच्छी और ज्ञानवर्धक लगी होगी और इस वीडियो में बताए टिप्स को फॉलो करके आपको फायदा भी जरूर मिलेगा। इसके अलावा अगर आपके मन में पेनिस इनलार्जमेंट को लेकर या फिर कोई और हेल्थ इशू को लेकर कोई सवाल हो, कोई क्यूरी हो, तो आप हमें वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में अपने क्यूरीज मेंशन करके हमें भेज सकते हैं। ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उनको भी इस टॉपिक के ऊपर प्रॉपर और साइंटिफिक नॉलेज मिल सके। और इसी तरीके से हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में बनने वाले बेल के आइकन पे भी प्रेस जरूर कर लें ताकि हमारे चैनल पे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।